प्रिधान में निकले बाहर तो पुलिस ने उतारी लोगों की आर्थी बरसा ए फूल क्रोना वारस के संक्रमन को देखते हुए प्रिधान मेंत्री नरेंद्र मोधी ने देश भर में लॉकडाउन किया है सरकार ने लोगों से बाहर ना निकलने की अपील की है जिससे लोगों में क्रोना वारस के संक्रमन को फैलने से रोका जा सके इसके लिए देश के हर इलाके में पुलिश को तैनात की गई है पुलिस लोगों से अपील कर रही है कि लॉकडाउन के नियमों का पालन कर पर फिर भी कई जगा लोग बेवज़ सरक पर घूमते नज़र आ रहे हैं लोगों को बेवज़ घूमने से रोकने के लिए पुलिस सक्ती का रुक अपना रही है तो वहीं विलासपुर पुलिस का एक अनोखा तरीका सामने आया है यहां की पुलिस ने डंदे की मार्या जुर्माना नहीं लगा रही है बलकि बाहर सरक पर बेवज़ घूमने वाले लोगों की आरती उतार रही है और तिलक लगा कर उनका स्वागत कर रही है ये वीडियो फेस्बुक के एक यूजर ने अप्लोड किया है कुछ यूजर्स का कहना है कि ये वीडियो 36 गर के विलासपुर का है उनका कहना है कि विलासपुर पुलिस चौक-चोराः पर लॉकदान का उलंगन करने वालों की आरती उतार रही है जिसके बाद ये वीडियो लागतार वारल हो रहा है वीडियो में देखा जा सकता है कि पुलिस सरकों पर घूमने मालों को लोगों को रोप कर उनकी आरती उतार रही है साथ ही उनके उपर फूल भी चड़ा रही है और तिलक भी लगा रही है बाके पुलिस कर्मी ओम जय जगदीस हरे आरती का रहे हैं यही नहीं वीडियो में पुलिस हांद जोड़कर उनसे विंती करती नज़र आ रही है कि प्रभू आप इस कठन समय में अपने घर पर ही रहे ताकि हम भविस्य में भी आपकी आरती उतार सके